हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पे बात करेंगे नुसंतरा के लेटेस्ट 2.8 एंड्रॉयड 11 बेस्ड अपडेट के बारे में, जिसको मैंने Redmi K20 Pro के अंदर इंस्टॉल कर रखा है। इस रोम के अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, प्लस यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस आपको मैं इस रोम के बताऊंगा कैसी देखने को मिलती है। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप एक Redmi K20 Pro user हो, डेफिनेटली कर देना यार, और वीडियो भी लाइक कर सकते हो ताकि ऐसे ही मैं वीडियोस आपके लिए और बनाता रहूं। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे डिवाइस के सर्टिफिकेशन की। ये वाला अपडेट आपको मिलता है विदाउट जी एप्स और यहाँ पे मैंने जी एप्स सेपरेटली इंस्टॉल किए हैं। डिवाइस आपका सर्टिफाइड है। उसके बाद आ, अगर आप रूट करना चाहते हो तो कर सकते हो, ये चीज़ ऑप्शनल है, ये आपको कोई फोर्स नहीं करेगा कि आप रूट करो। सेफ्टी नेट आपका यहाँ पे पास हो जाएगा, तो दोनों ही कंडीशन के अंदर आप यहाँ पे जो है बैंकिंग ऐप्स को यूज़ कर सकते हो। मैंने मैजिस्क हाइड इनेबल किया है, आई थिंक उसके बाद ये जो है पास हो चुका है, बट उससे पहले यहाँ पे जो है ये फेल था, तो इसके लिए आप मैजिस्क हाइड इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे आपको वाइड वाइन एल वन मिल जाता है और बैंकिंग ऐप्स काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, आपको मैं दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे पेटीएम वगैरह यूज़ कर रहा था, सो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से पेटीएम वगैरह सब कुछ वर्किंग है। और रिसेंट्स का मेन्यू आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। यहाँ पे जो लॉन्चर यूज़ किया गया वो आपको मिलता है रेवन लॉन्चर, और नीचे kill kill app, clear all और स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलता है। उसके साथ आपको यहाँ पे जो app opening and closing speed मिलती है वो ब्लेजिंग फास्ट है। मैंने यहाँ पे इतनी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन जो है इस लॉन्चर के अंदर कभी नहीं देखी, आप देख सकते हो। आई थिंक ये फ्लैगशिप फ़ोन का यहाँ पे कमाल है इस प्रोसेसर का। बट यहाँ पे जो स्मूथनेस है वो काफ़ी ओपी आपको देखने को मिलती है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एनिमेशंस आपको इस रोम के अंदर मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिलती है यार, मैं अब क्या बोल सकता हूँ इसके आगे। और यहाँ पे आपको बिल्कुल भी लैग नहीं फेस करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छे एनिमेशंस आपको देखने को मिलेंगे। मज़ा आएगा जब आप इस चीज़ को यहाँ पे जो है ट्राई करोगे, इस रोम को जब आप चलाओगे अपने फ़ोन के अंदर। सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे जो है एनिमेशंस देखने को मिलते हैं। ऐप ओपन क्लोज की स्पीड काफ़ी अच्छी है, रैम मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। सो नो डाउट काफ़ी अच्छी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। अब स्टॉक कैमरा की बात करेंगे, जो स्टॉक कैमरा मिलता है वो कुछ ओल्ड एंड्रॉयड टाइप आपको कैमरा मिलता है, बट इसको आई थिंक कोई यूज़ नहीं करता। इसकी जगह पे हम यहाँ पे यूज़ करेंगे जी कैम 8.1, जिसके अंदर आपको वाइड एंगल के अंदर कुछ इस टाइप से एक फ्रेम देखने को मिलता है। और बाकी ऑलमोस्ट सभी चीज़ें वर्किंग है, आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। फिलहाल मैंने इसको डिसेबल कर रखा है, अगर आप यहाँ पे चाहते हो कि यहाँ पे इसके ऊपर वीडियो लाऊं तो ज़रूर से कमेंट कर सकते हो। जी कैम 8.1 के ऊपर वीडियो आपको मिल जाएगी। स्लो मोशन आपका आई थिंक जो है वर्क नहीं करता, कुछ इस टाइप से ये स्टक हो जाता है वन बाई फोर एक्स वगैरह के ऊपर। सो देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपको इशू आ सकता है, बट अगर आप वन से लेके एक दो बार ट्राई करोगे तो आपको मे भी ये जो है फिक्स हो जाए। अब एक चीज़ मैंने नोटिस की थी इस रोम के ऊपर, वो है यहाँ पे जो आपका ये वॉलपेपर है ये आपका यहाँ पे जो है स्ट्रेच हो जाता है जब आप कोई जो है ऐप को ओपन करते हो और उसको क्लोज करते हो थोड़े टाइम बाद, तो ये चीज़ मैंने नोटिस की थी। अगर आपको भी ये कोई बग वगैरह फेस करनी पड़ रही है तो आप कमेंट करके ज़रूर से बताना, मैंने तो यहाँ पे फेस की थी। कुछ इस तरीके से आपको यूआई देखने को मिलेगी। अबाउट फ़ोन के अंदर Redmi K20 Pro आपको जो है डिवाइस मॉडल देखने को मिलता है, एंड्रॉयड 11 का आपको जो है सपोर्ट मिलता है और यहाँ पे कुछ भी आपको मेंशन नहीं देखने को मिलता। कर्नल की बात करें तो कर्नल आपको यहाँ पे पर्फ माइनस का देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, स्पेशली स्मूथनेस काफ़ी ज़्यादा ओपी मिलेगी। उसके बाद जो वर्जन है वो 2.8 हो चुका है। लेटेस्ट अप्रैल का सिक्योरिटी पैच लेवल मिलता है। उसके साथ आपको जो बिल्ड मिलता है वो एनफोर्सिंग मिलेगा और कुछ और चीज़ें आपको यहाँ पे जो चेकआउट आप वगैरह कर सकते हो। सिस्टम के अंदर आपको कोई अपडेटर नहीं मिलता। जेस्चर्स के अंदर आपको स्वाइप टू स्क्रीनशॉट वगैरह के रिलेटेड ऑप्शंस तो नहीं मिलते, बट ये आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो। सो नो डाउट काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं और जेस्चर आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, कैसे भी आप कर सकते हो, आपको यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब बैक आ जाते हैं, यहाँ पे आपको फ्रंट कैमरा, साउंड इफेक्ट वगैरह सब कुछ कस्टमाइज करने के लिए मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड चेक करते हैं एफओडी की, तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डबल टैप टू वेक है वो काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, सो देख सकते हो। उसके साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड काफ़ी फास्ट है, कोई भी आपको लैग नहीं फेस करना पड़ेगा। मुझे काफ़ी अच्छी लगी, कोई भी दिक्कत मैंने नहीं फेस की इस चीज़ के रिलेटेड। और डबल टैप टू वेक मैंने आपको चेक करवा दिया, काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। उसके साथ डबल टैप टू स्लीप भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। सो डेफिनेटली आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फेस अनलॉक वर्किंग है और ऐप लॉकर का बेनिफिट आप ले सकते हो। मैंने यहाँ पे ऐप लॉक कर रखा है, आपको मैं दिखा देता हूँ। सो ये देख सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। सो नो डाउट आपको यहाँ पे सिस्टम इंटीग्रेटेड ऐप लॉकर भी काफ़ी अच्छे से वर्किंग मिल जाएगा, कोई दिक्कत आपको यहाँ पे नहीं आने वाली। बैटरी की अगर बात करें तो बैटरी मुझे काफ़ी अच्छी लगी और यहाँ पे जो है दो साइकिल हो चुके हैं इसको यूज़ करते हुए, मुझे कोई ज़्यादा यहाँ पे बैटरी का इशू नहीं आया। फुली चार्ज तो फिलहाल नहीं किया, बट जितना भी चार्ज किया है वो आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा स्टेबल आपको जो है यहाँ पे बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। ऑलमोस्ट सिक्स टू सेवन आवर के आसपास आपको स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो और कोई भी आपको हीटिंग इशू नहीं आएगा। उसके साथ डिस्प्ले के अंदर आपको सभी चीज़ें मिल जाती है, टैप टू वेक वगैरह मैंने आपको बता दिया। कलर्स आप बूस्टेड, नेचुरल या फिर अडेप्टिव रख सकते हो। और स्टाइल्स एंड वॉलपेपर के अंदर आपको सेम चीज़ें देखने को मिलेगी। उसके साथ आपको कुछ और चीज़ें दिखा देता हूँ। साउंड के अंदर आपको नीचे मिलेगा डायरेक्ट साउंड इन्हेंसर। उसके साथ आपको यहाँ पे जो है कस्टमाइज करने के लिए जो है एक ही ऑप्शन मिलेगा, आप सिम कार्ड वन के लिए ही यहाँ पे साउंड सेट कर सकते हो। और कस्टमाइजेशन और भी काफ़ी सारी मिलती है नुसंतरा विंग्स के अंदर, जहाँ पे जाके आप काफ़ी सारी जो है ओपी कस्टमाइजेशंस कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जी विजुअल मोड सेटिंग्स, थीम आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, स्विच स्टाइल वगैरह। सो काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, आप अपने अकॉर्डिंगली इसको जो है कस्टमाइज कर सकते हो। गेमिंग मोड आपको मिल जाता है।
और उसके बाद लॉक स्क्रीन के अंदर आपको जो है चार्जिंग के रिलेटेड ऑप्शंस मिल जाएंगे और एनिमेशंस आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से आपको मैं दिखा देता हूँ। सो एनिमेशंस के अंदर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छे से आपको वर्किंग सभी एनिमेशंस देखने को मिल जाएंगे, एफ ओ डी वगैरह एनिमेशंस, तो वो वहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बाकी पावर मेन्यू के अंदर एडवांस रीस्टार्ट, इन सब चीज़ों को आप खुद से चेकआउट कर सकते हो, ये सभी फीचर्स हैं, इनके अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। अब इस रोम के परफॉर्मेंस की बात करेंगे। जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है, डेली लाइफ के अंदर भी काफ़ी अच्छी है, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी, कोई लैग वगैरह नहीं फेस करना पड़ेगा, कोई आपको परफॉर्मेंस के रिलेटेड इशू नहीं आने वाला। अगर मैं एन टू टू बेंचमार्क अगर आपको दिखाऊं, दो बार रन किया है मैंने इसको और डिफरेंट स्कोर आया दोनों टाइम। फर्स्ट टाइम आया था फोर लाख फिफ्टी टू थाउजेंड के आसपास और सेकंड टाइम four lakh thirty six thousand के आसपास। और I think ये वाला जो स्कोर है ये अच्छे से यहाँ पे जो है इसने डिटेक्ट नहीं किया, क्योंकि वर्जन आप देख सकते हो फाइव लाख के आसपास या फिर उससे ऊपर आना चाहिए स्कोर फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास, बट यहाँ पे जो है स्कोर कम शो करता है, बट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी आपको मिलेगी, परफॉर्मेंस के अंदर आपको दिक्कत नहीं आने वाली। अब बात करेंगे गेमिंग परफॉर्मेंस की और आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती है। सबसे पहले आपका जो चेंज लॉग के अंदर मेंशन था कि F P S meter work नहीं करता, तो देख सकते हैं एफ पी एस मीटर मैंने यहाँ पे इनेबल कर दिया, बट स्टिल आपको यहाँ पे कोई एफ पी एस मीटर देखने को नहीं मिलेगा। बट ये चीज़ आपको मिलेगी, मैंने आपको इसके अंदर देखा था जब मैंने यहाँ पे गेमिंग टेस्ट की तो लेफ्ट साइड में थोड़े टाइम बाद यहाँ पे एफ पी एस मीटर आ चुका था। अगर आप यहाँ पे अभी देखोगे तो एफ पी एस मीटर काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, कोई यहाँ पे मुझे इशू नहीं आ रहा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे गेम प्ले कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, साथ में एफ पी एस भी चेकआउट कर सकते हो और स्टेबल एफ पी एस आपको देखने को मिलेगा, कुछ ज़्यादा आपको इशू नहीं आने वाला है गेमिंग के टाइम। बट एक चीज़ मैंने नोटिस किया, जब आपका डिवाइस थोड़ा सा हीट हो जाएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पे जो है टच का इशू आएगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ये चीज़ नोटिस की थी, थोड़ा मिस टच का इशू आता है। तो आप अगर यहाँ पे ये चीज़ आपके डिवाइस के अंदर भी है तो आप कमेंट करके ज़रूर से बताना। ये चीज़ मैंने नोटिस की है इस रोम के ऊपर। बाकी गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाती है, कोई आपको यहाँ पे इशू नहीं आएगा, काफ़ी अच्छे से आप गेमिंग कर सकते हो, रश वगैरह भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। मैंने सब कुछ यहाँ पे ट्राई करके देखा है। सो डेफिनेटली ये रोम आपको काफ़ी अच्छी लगने वाली है। बट एक इशू मैंने आपको बता दिया, डेफिनेटली वो चीज़ आप जो है टेस्ट करके बताना मुझे कमेंट करके कि आपके अंदर वो यहाँ पे जो है फ़ोन के अंदर इशू है या फिर नहीं। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे एक अगले न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और thanks for watching this video.